नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RJ nursing academy पर। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले NORCET 6 प्री एग्जामिनेशन 2024 के मेमोरी बेस्ड आंसर की के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि शिफ्ट फर्स्ट का रहने वाला है और ये पार्ट फर्स्ट रहने वाला है, जिसमें लगभग 20 से 25 क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। इसका जो आंसर की है उसका जो क्वेश्चन है उसका लैंग्वेज चेंज हो सकता है, बट जो आंसर की है आपको एग्जैक्ट आंसर यहाँ पे विथ 4 जो क्वेश्चंस के जो ऑप्शंस है उसके साथ में आपको मिलने वाला है। तो जो भी आपको डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, और कुछ कैंडिडेट्स अगर उनका आंसर आपको रॉन्ग लगता है तो उसका भी आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट करना है। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। In a patient medication preparations available in a 10 mg per ml, a prescribed dose is 4 mg. What is the dose given? तो क्या डोज यहाँ पे देने वाले हैं? तो इसके अंदर जो फॉर्मूला लगने वाला है desire amount upon available amount into ml। Okay, तो डिजायर अमाउंट यहाँ पे रहने वाली है 4 और जो अवेलेबल अमाउंट है 10 और ml के अंदर यहाँ पे रहने वाली है। तो ये टोटल जो इसका आंसर है 0.4 ml। तो जो इसका राइट आंसर रहने वाला है 0.4 ml इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो कि एक डायग्राम दिया गया है और इस डायग्राम के अंदर एक इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे दिया गया था, जिसमें पूछा गया है कि इसका जो फॉलोइंग दिया गया कि आइडेंटिफाई the following instrument है। जो इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे दिया गया है उसको आपको पहचानना है और उसका राइट आंसर वहाँ पे देना था। दो ऑप्शंस यहाँ पे प्राप्त हुए हैं, जिसमें से फर्स्ट है एलिस टिश्यू फोर्सेप्स और सेकंड रिट्रैक्टर। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option A Allis tissue forceps है, जिसमें आप देख सकते हो यहाँ पे एलिस जो टिश्यू रहने वाली है इसका जो नुकीले दाने हैं ऐसे यहाँ पे आपको नजर आने वाली है और ये एक एलिस टिश्यू फोर्सेप्स रहने वाली है। नेक्स्ट बात करेंगे question number third, which position use at the time of lumbar puncture procedure. तो लंबर पंचर प्रोसीजर जो जब किया जाता है तो उसमें कौन सी पोजीशंस वहाँ पे यूज की जाती है? तो चार ऑप्शन है prone positions, Fowler's positions, left lateral positions और राइट लेटरल पोजीशन। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला लेफ्ट लेटरल पोजीशंस, और इसमें पेशेंट को लेफ्ट लेटरल पोजीशंस देके सी शेप पोजीशंस भी दिलाई जाती है, जिसमें जो एब्डोमन में जो चेस्ट है वहाँ पे तो उसका जो हेड है वो टच करता है और एब्डोमन के अंदर जो अपने लेग्स है वो वहाँ पे टच होते हैं। इस प्रकार से उसको सी पोजीशंस वहाँ पे प्रोवाइड की जाती है और लेफ्ट लेटरल इसका राइट आंसर रहने वाला है। Next question number 4, the time of QRS complex. तो QRS complex का टाइम यहाँ पे क्या रखा गया है? तो चार ऑप्शंस है, जिनमें जो ये ऑप्शन है 0.08 सेकेंड और यहाँ पे रहने वाला 0.02 सेकेंड और यहाँ पे रहने वाला 0.04 सेकेंड और यहाँ पे रहने वाला है 0.12 सेकेंड। तो इस प्रकार से चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं और चार ऑप्शंस में से अगर राइट आंसर्स के बारे में बात करें तो जो 0.08 सेकेंड है ये भी इसका राइट आंसर माना जाता है और 0.12 ये भी इसका राइट आंसर यहाँ पे माना जाता है। बट इसके जो रेशनल है इसके बारे में बात कर लेते हैं। The normal duration of QRS complex is between 0.08 and 0.12 second, that is 80 and 100 milliseconds. When the duration is between 0.10 and 0.12 second, it is intermediate and slightly prolonged. A QRS duration of the greater than 0.12 second is considered abnormal. यदि 0.12 सेकेंड से ज़्यादा यहाँ पे इसका ड्यूरेशन रहता है तो इसको एबनॉर्मल में काउंट किया जाता है। नेक्स्ट है question number 5, early symptoms of hyponatraemia. Hyponatraemia का जो अर्ली सिम्टम्स है वो क्या रहने वाला है, और जिसमें फटीग, थ्रस्ट और अटेक्सिया, और फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे नहीं प्राप्त हुआ है। तो तीन ऑप्शन यहाँ पे प्राप्त हुए जिसमें हाइपोनेट्रेमिया का जो सिम्टम्स है, जिसमें अर्ली सिम्टम्स के बारे में पूछा गया, तीनों तो यहाँ पे हाइपोनेट्रेमिया के सिम्टम्स माने जाते हैं, बट जो अर्ली सिम्टम्स है वो राइट आंसर यहाँ पे थ्रस्ट इसका राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6, जिसमें IV line irritations by which drugs है। आईवी लाइन के अंदर जो इरिटेशंस है किस ड्रग्स के द्वारा यहाँ पे हो जाता है, रेंटिडिन, फेनिटोइन, डाइजेपाम और एपिनेफ्रिन। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला ऑप्शन बी फेनिटोइन इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। जिसका बात करें अगर लोडिंग डोज के बारे में, तो लोडिंग डोज जो फेनिटोइन का है, लोडिंग डोज वो रहता है 1 ग्राम। ओके, 1 ग्राम इसका जो लोडिंग डोज है फेनिटोइन का रहने वाला है। Next question number 7, if 3 month old baby is on nasal CPAP and baby is haemodynamically stable, how to feed baby. एक बेबी है, 3 महीने का बच्चा है, उसमें नेजल CPAP लगा हुआ है, तो बेबी जो है हीमोडायनेमिकली स्टेबल है, तो उसको फीडिंग कैसे आप करवाने वाले हो, जिसमें 4 ऑप्शन है IV line, breast feed, tube feed और नन ऑफ these. तो इसके अंदर अगर बात करें यदि ब्रेस्ट फीडिंग यहाँ पे ऑप्शंस में वहाँ पे दिया गया है तो इसका ब्रेस्ट फीड भी राइट आंसर यहाँ पे जाता है, और यदि यहाँ पे ट्यूब फीड भी अगर ऑप्शंस में वहाँ पे दिया गया है तो ट्यूब फीड भी इसका राइट आंसर जाता है। यदि प्रायोरिटी बात करें तो ब्रेस्ट फीड यहाँ पे राइट आंसर जाने वाला है। यदि दोनों ऑप्शंस में से ओनली ट्यूब फीड है तो यहाँ पे ट्यूब फीडिंग यहाँ पे इसका राइट आंसर जाने वाला है। तो इस प्रकार से बी और सी दोनों इसके राइट आंसर यहाँ पे माने गए हैं। जो भी AIIMS वहाँ पे उसको करेक्ट मानता है वो अलग बात है। नेक्स्ट बात करते हैं question number 8, in emergency patient vital sign. एक इमरजेंसी के अंदर एक पेशेंट आया, उसकी जो वाइटल साइन है आप देख सकते हो 120/66 mm of Hg, pulse जो है 86 बीट पर मिनट, SpO2 जो है 99% और रेस्पिरेटरी जो रेट है वो 23 यहाँ पे रहने वाली है। तो this patient add in which category, तो इस पेशेंट को आप किस कैटेगरी में यहाँ पे ऐड करने वाले हो, जिसमें आप देख सकते हो बीपी यहाँ पे नॉर्मल है और पल्स रेट भी यहाँ पे एग्जैक्ट नॉर्मल रहने वाली है, SpO2 यहाँ पे नॉर्मल है, रेस्पिरेटरी रेट भी यहाँ पे नॉर्मल रहने वाली है। तो इस पेशेंट को अपन येलो, ग्रीन, ब्लैक और रेड, तो इसके पेशेंट को जो ग्रीन कैटेगरी के अंदर यहाँ पे काउंट करने वाले हैं।
नेक्स्ट है question number 9, CPR adult patient compression ventilation ratio. एक पेशेंट है एडल्ट पेशेंट, उसमें CPR दिया जा रहा है तो उसमें कंप्रेशन जो वेंटिलेशन रेशियो है वो कितना रहने वाला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है CPR से रिलेटेड, एक या दो क्वेश्चन हर बार यहाँ से पूछा जाता है, जिसमें से चार ऑप्शन है 30/2, 30:2, 30:1, 15:2, 15:1। तो राइट आंसर यहाँ पे option A 30:2। Next question number 10, child with complain of diarrhoea. एक बच्चा है, डायरिया की कंप्लेन है एंड वोमिटिंग और ड्रिंक एनर्जी डायग्नोसिस है। तो पेशेंट एक बच्चा है जिसकी कंप्लेन है डायरिया और वोमिटिंग का और ड्रिंक कर रहा है, तो इस प्रकार से वो पानी पी रहा है, तो उसका डायग्नोसिस क्या रहने वाला है, किस प्रकार का डिहाइड्रेशन रहने वाला है, mild dehydration, moderate dehydration, severe dehydration और नॉन डिहाइड्रेशन से। तो जो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी मॉडरेट डिहाइड्रेशन से। तो फ्रेंड्स आंसर में जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको एग्जैक्ट मिलने वाला है, बट जो इसका क्वेश्चन का लैंग्वेज है वो यहाँ पे आपको चेंज मिल सकता है। और कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो आपको याद हो तो आपको कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट करना है, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो में उसको भी इंक्लूड किया जा सके। Then question number 11, which oxygen methods use for the road traffic accident patient come in the emergency. कौन सा मेथड्स यहाँ पे यूज किया जाता है, तो इसके चार ऑप्शन नहीं मिले हैं, आपको कमेंट्स बॉक्स में करना है कि क्या क्या ऑप्शंस इसके रहने वाले हैं, जिससे कि इसको भी नेक्स्ट जो वीडियो है पार्ट है उसके अंदर इंक्लूड किया जा सके। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 के बारे में, जिसमें दिया गया है कि 50 ml bolus run in 15 minutes, then in 1 hours infusions is how many ml fluids. 15 minute के अंदर यहाँ पे 50 ml यहाँ पे बोलस दिया जा रहा है, तो एक घंटे के अंदर, ओके, तो 1 आवर्स के अंदर इसको कितना फ्लूइड दिया जाएगा। तो यहाँ पे 15 जो दिया गया है 15 मिनट में है, तो इसको 4 से मल्टीप्लाई करने के बाद में जो इसका आंसर है 200 यहाँ पे इसका आंसर आता है, तो 200 ml यहाँ पे इसका राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 13, जो कि एक ECG से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें ECG को देख के आपको इसका आंसर बताना है, जिसमें से चार ऑप्शन है sinus bradycardia, sinus flutter, ventricular tachycardia, sinus tachycardia. तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option D sinus tachycardia. Next question number 14, जो कि रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, जिसमें 54 अनुपात 18 समानुपात 62 और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है। तो 54 अनुपात 18 18 समानुपात 62, तो इसका जो नेक्स्ट जो वैल्यू है उसको ज्ञात करना था, जिसमें से आप देख सकते हो यहाँ पे 4 प्लस 5 + 4 बराबर 9, तो 9 को 2 से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे 18 आता है। ओके, और 6 + 2 8, और 8 को अगर 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे कितना आता है 16। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला ऑप्शन ए 16 इसका राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं question number 15, a 3 year child ET tubes 4.5 mm the use the suction catheter. तो एक 3 साल का बच्चा है, उसमें ET tube 4.5 mm की लगाई हुई है, तो उसमें कौन सा सक्शन कैथेटर आपको यहाँ पे यूज करना है, 2 फ्रेंच, 4 फ्रेंच, 6 फ्रेंच और 8 फ्रेंच। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है 8 फ्रेंच। और यदि यहाँ पे ऑप्शंस में 10 फ्रेंच भी अगर दिया गया है तो 10 फ्रेंच भी इसका राइट आंसर जा सकता है और 8 फ्रेंच भी इसका राइट आंसर जा सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, जिसमें एक patient attender take a blood for patient blood transfusions then blood transfusion start in. एक पेशेंट है, उसका अटेंडर है, तो ब्लड बैंक से उसके लिए ब्लड लेके आया है, तो उसको लाने के बाद में कितने टाइम में उसको ट्रांसफ्यूज करना जरूरी है, मतलब लगाना स्टार्ट करना जरूरी है। तो विद इन 30 मिनट्स, 60 मिनट्स और 90 मिनट्स। ओके, तो इसके अंदर राइट आंसर यहाँ पे वैसे विद इन 30 मिनट्स के अंदर अंदर आपको अपने को जो ब्लड है वो स्टार्ट करना होता है। अगर 30 मिनट के अंदर ब्लड स्टार्ट नहीं होता तो वापस उसको ब्लड बैंक वहाँ पे पहुँचा दिया जाता है। ओके, तो ये एक ब्लड बैंक की गाइडलाइन पॉलिसी रहती है जो कि आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट है question number 17, health care associative infections at the time of. तो हेल्थ केयर एसोसिएटिव इन्फेक्शंस है उसका टाइम यहाँ पे पूछा गया है, जिसमें 1 डे या 24 आवर्स, 2 डे या 48 hours, at the time of the admissions और आफ्टर डिस्चार्ज। तो जो राइट आंसर इसका रहने वाला है ऑप्शन बी, 2 डेज या 48 आवर्स के अंदर अंदर हेल्थ केयर एसोसिएटेड जो इन्फेक्शंस रहता है वो होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है question number 18, a 3 year child in the emergency consumption of kerosene then priority management है। एक 3 साल का बच्चा है जो इमरजेंसी के अंदर लाया हुआ है और कंजप्शन ऑफ केरोसिन ले चुका है, तो उसका प्रायोरिटी मैनेजमेंट यहाँ पे क्या रहने वाला है, suction, activated charcoal, give milk and water और NPO। Okay, तो इसके अंदर जो राइट आंसर है, राइट आंसर की अगर बात करें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहने वाला है, एक्टिवेटेड चारकोल उसको दिया जाता है। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में, जिसमें a patient vaginal bleeding CA 125 then diagnosis. तो एक पेशेंट है जिसमें वेजाइनल ब्लीडिंग है और उसका जो कोड यहाँ पे दिया गया है डायग्नोसिस के बाद में CA 125, then इसका डायग्नोसिस क्या रहने वाला है, ओवेरियन कैंसर और cancer of the cervix, endometria.
तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option A ovarian cancer. Next है क्वेश्चन नंबर 20, जिसमें एक पेशेंट का 32 वीक गेस्टेशन ऑफ मदर है और bleeding and pain fetal distress यहाँ पे शो हो रहा है, तो उसके अंदर क्या चांसेस है, क्या डिजीज होने का चांसेस है? Placenta previa, abruptio placenta, uterine rupture और एक्टोपिक प्रेगनेंसी। तो चार ऑप्शन है, चारों में से अगर राइट आंसर की अगर बात करें तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला एब्रप्सिया प्लेसेंटा। ओके, ये है एब्रप्सिया प्लेसेंटा। तो ये कंप्लीट 20 क्वेश्चंस के बारे में बात कर चुके हैं। नेक्स्ट जो वीडियो आने वाला उसके अंदर फिर क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन जिसमें आपको डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। कुछ न्यू क्वेश्चन यदि आपको याद है तो आपको कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट करना है, जिससे कि उसको नेक्स्ट वीडियो के अंदर इंक्लूड किया जा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे। धन्यवाद फ्रेंड्स।